Welcome friends, आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों intstady इस चैनल पर। GSTR1, GSTR2A, GSTR3B इसकी परफेक्टली मीनिंग क्या है मैं आपको बताऊंगा कि वास्तव में इस, इस इसको क्या बोलते हैं एंड then ये किसके लिए यूज होता है मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स। ओके, जीएसटी माने जीएसटी का मतलब है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। जो भी गुड्स हम लेते हैं, जो गुड्स एंड सर्विसेज लेते हैं या देते हैं, उस पर जो लगने वाले टैक्स है उसे हम जीएसटी कहते हैं। जो जीएसटी गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है, ये तो हम सबको पता है। Okay, and then GSTR1 ये क्या है? GSTR1 ये, ये जो बिजनेस है, बिजनेस में या स्मॉल बिजनेस में या दुकान में या ट्रेडर में जो भी बिजनेस करते होंगे, जो स्मॉल हो या बिग हो, स्मॉल हो बिग हो, जो भी जीएसटी ये स्मॉल या बिग के लिए नहीं है, ये ऑलराउंडर इंडिया के लिए जीएसटी लगता है। ओके, ये सिर्फ GSTR1, GSTR2A, GSTR3B जिन्हें भरना होता है, मतलब जिन्हें फुलफिल मतलब रिटर्न करना होता है, जो जीएसटी नंबर जिसके पास है, जिसके पास है जीएसटी नंबर, वही GSTR1 and 2 and 3 ये GST Return फाइल करता है हर महीने। Okay, every month is pay, pay GST in return. Okay, that's it. GSTR1 है जो भी जितना बिजनेस में सेल होगा, जितना हम बिजनेस में सेल करेंगे, जितना भी आउटपुट होगा उसकी GSTR1 भरना पड़ेगा। ओके, इसे जो भी सेल होगा इसके इसी में फुलफिल करेंगे। ओके, सेल होगा इसमें होगा। Okay, and then GSTR2A, GSTR2A कहाँ पे, GSTR2A कहाँ रिटर्न करना है, जो भी बिजनेस में परचेस करेंगे, बहुत सारे हम परचेस करते हैं बिजनेस में, स्मॉल हो या बिग हो। ओके, जो भी इनपुट होता है, इनपुट माने परचेस करते हैं, उसे जो परचेस करने वाली जीएसटी मतलब जी, जीएसटी हम पर जो लगता है जीएसटी, वो हम GSTR2A में रिटर्न करते हैं। ओके, रिटर्न फाइल करते हैं। ये GSTR1 का मतलब क्या है, जो भी हम सेल करते हैं उस पर हमको GST Return फिल करना पड़ता है। एंड then GSTR2A हम जितना परचेस करते हैं, जितना हम परचेस करते हैं उस पर जो हमको लगने वाली टैक्स है वो टैक्स हम रिटर्न यहाँ करते हैं। ओके, आज थर्ड GSTR3B कहता है कि जो sale and purchase, sale and purchase में तुम फाइल रिटर्न करोगे सेल एंड परचेस में, मतलब GSTR1 GSTR2A में तुम रिटर्न करोगे, फाइल रिटर्न करोगे, और दोनों में आप रिटर्न जब करोगे, दोनों में रिटर्न आप जब करोगे उसकी समरी GSTR3 में दिखाई देगी। जो दोनों में होगा वो यहाँ ट्रांजैक्शन वहाँ दिखाई देगा। ये समरी है, GSTR3B एक समरी है कि GSTR2A इतना हुआ, GSTR1A इतना हुआ। ये जो समरी है ये बताता है कि GST3B बताता है, GSTR3B यही बताता है। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इसका मीनिंग इतना ही है। आ, मैंने एक वीडियो देखा था इसका कि क्या है GSTR1 and GSTR2A। उन्होंने मतलब ऐसे कहते कि मतलब एक खचर पचर हुआ था, आउटपुट इनपुट आउटपुट इनपुट, ये कुछ समझ में नहीं रहा था क्या है आउटपुट क्या है इनपुट। आपको मैं इसीलिए एक फंडा दिखाऊं कि GSTR1 ये ये जो सेल की होती है and then GSTR2A ये की परचेस की होती है। ओके that's it friends, मैं आपको एक उसका एक इमेज भी दिखाऊंगा कि कैसा रहता है। फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, ऐसा रहता है वो कि GSTR1 यहाँ आप देख रहे हैं वो यहाँ फिल करना पड़ता है एंड GSTR2A ये यहाँ फिल करना पड़ता है जो परचेस कर, परचेस करते हैं, एंड जो भी परचेस एंड सेल करते हैं वो समरी GSTR3B में दिखाई देगा। ओके फ्रेंड्स, यही यही है फ्रेंड्स, आप एक बार देख सकते हैं। इसी के फॉर्मेट ही आपको GST return fill करना पड़ता है। फ्रेंड्स हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा आपके लिए लाइक और शेयर फ्रेंड्स, कमेंट ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। धन्यवाद।